question है j main 2019 apple attempt day 2 shift 2 the domain of definition of function this is उसे उप्ष्ण है बहुत सिंपिल कोश्च्छन है domain निकालना निकालना की सीधा फंडा होता है हर function कप-कप defined है बस देखते चले जाओ जैसे इस particular question में आप देखिए यहां पर दे रखा है 4-x² प्लस लॉक के अंदर x³-x आप सभी को पता है यह नीचे जो भी quantity that cannot be 0 हम बोलेंगे 4-x² cannot be 0 तो जो x² है cannot be 4 जो x है that cannot be plus-2 दूसरी बात लॉक के अंदर whatever होता है that should be positive पोजिटिव होना चाहिए और दूसरी बात यह है इसको x common ले लिए प्रेक्टर आजाएंगे x-1 x-1 और inequality उसे करते हैं number line मना लिए यह 0 पे है यह 1 पे है यह minus 1 पे 0 हो रहा है तो minus 1 0 1 हमेंसे यहां plus minus plus minus plus लेते हैं और यह एक positive quantity है जोशे साब सीगिए और यह इसका answer बना तो answer बन गया x belongs to minus 1 से लेके 0 तक 1 से लेके infinity तक बट ही greater than है इसलिए हमें सब open interval आएगा जी इसका answer बना अब दूनों में हमें चाहिए है common part क्योंकि दूनों बाते डिफाइन होने चाहिए तो क्या है minus 1 से 0 तक में 2 भी नहीं आता है minus 2 भी नहीं आता है लेकि 1 से infinity में 2 आता है लेकि 2 तो हो नहीं सकता है तो इसका जो answer बना क्या बना इसका answer बना minus 1 से 0 union 1 से लेके आपका बना infinity तक accepted 2 जिसको थोड़ा सा और सिंप्र दे वर्जियं में लेकिए minus 1 से 0 union 1 से लेके 2 तक union 2 से लेके infinity बिटर 2 के हमने open लगा इसका अंदर 2 इंक्लूड नहीं है यहीं आपकी डोमेन हो गई ठीक है तो answer सब से कौन सा हुआ minus 1 से 0 1 से 2 2 से infinity तो answer इसका है third part इसका answer हो गया thank you